हाँ जी, स्टोइक जी, क्या कहना चाहेंगे?
जी, अस्सलाम वालेकुम हारिस भाई, क्या हाल है? ठीक हैं?
वालेकुम अस्सलाम।
अच्छा, 1-2 कमेंट्स हैं मेरे और 1-2 फिर कुरान की आयतें और एक हदीस है जो मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ आज। अ, पहला कमेंट तो ये है कि वो जो आप बात कर रहे थे ना कि वो जस्टिन बीबर मैंने नहीं वैसे सुना हुआ था लेकिन वो जो आपने उसका बताया कि you can't cry fire in a theatre तो उसमें आपने अच्छा Justin Trudeau oh sorry Justin Trudeau
जी। बीबर नहीं जस्टिन ट्रूडो, जस्टिन ट्रूडो। <laughs> मैं बीबर <laughs> दोनों ही नहीं।
अच्छा, चलें ट्रूडो ट्रूडो की बात कर लेते हैं। अच्छा, अच्छा उसमें मैंने वैसे कमेंट किया था लेकिन मैं अभी यानी कि सबके लिए ये भी कहूँ अ, मैंने सिर्फ़ ऐड करना था आपकी बात पे कि एक तो उसमें ये भी नुकसान है ना कि उसमें भगदड़ मच जाएगी तो लोग अ, लोगों को नुकसान हो सकता है। दूसरा इसमें बहुत सारा फाइनेंशियल लॉस भी इन्वॉल्व्ड है। Let's say एक बिल्डिंग है, उसके अंदर बैंक्स काम कर रहे हैं, उसके अंदर ऑफिसेज़ हैं, बिज़नेसेज़ ऑपरेट कर रहे हैं, वहाँ पे फ़ॉल्स अलार्म अगर होता है, तो वो सारे ऑपरेशंस बंद होते हैं, फिर फायर ब्रिगेड अगर एंगेज हो जाती है, अगर उस एक्सट्रीम तक चला जाए। तो कहने का मकसद ये है कि ये ये मिसाल या ये एग्ज़ाम्पल जो है, ये आइडियाज़ को क्रिटिसाइज़ करने के लिए बिल्कुल ठीक नहीं बैठती, कि जी आप कुछ भी यानी कि आइडियाज़ को आप क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। मेरा ये पॉइंट।
हाँ, हाँ, नहीं देखिए वो द ज जो आपने सेकेंडरी और टर्शियरी रीज़न्स दिए हैं वो थोड़े वेग हो जाते हैं। वो इसलिए क्योंकि वो कहेंगे कि भई अगर तुम मोहम्मद के कार्टून बनाओगे, तो लाहौर में दंगे होंगे, कराची में उससे भी जानी और माली नुकसान होगा तो ये देखें ये वजह नहीं है।
देखिए दुनिया दुनिया में हर काम ह किसी भी when you have to stand up for anything उसमें थोड़ा बहुत लॉस का अब पाकिस्तान बना तो तकरीबन 1 मिलियन माइग्रेशन में लोग आपस में एक-दूसरे दो दोनों साइडों पर मारे गए।
हाँ, तो वही ना बात हो गई। हाँ, हाँ।
तो क्या हम ये इसको सपोर्ट नहीं करते कि ठीक है जी, ये हमने कॉस्ट पे की है।
तो वही बात है ना। हाँ, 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 वही बात है ना, तो फिर कॉस्ट पे की बात है। हाँ, वो तो उसपे वो यही आर्गुमेंट बताएँगे ना कि वो कहेंगे हाँ, फिर ये कॉस्ट पे हम कर दो, करने की क कॉस्ट पे कर दो फ्रीडम ऑफ स्पीच को बचाने के लिए। तो वो ये आर्गुमेंट देंगे, ये ये आर्गुमेंट आपके अगेंस्ट जा रहा है।
नहीं तो वो तो हो ही है। वो वो
मैं आपको बता नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ उसकी सॉलिड रीज़निंग क्या है उसकी। उसकी सॉलिड रीज़निंग ये है, वो हार्म प्रिंसिपल है, बट लेकिन उसकी जो सॉलिड रीज़निंग ये है उसके पीछे कि आपकी वो स्पीच ही झूठ है।
जी। हुँ।
आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच वो झू वो स्पीच ही झूठ है।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर आप ये कह दें आप हाँ, टू बिगिन विद आप फ्रीडम आप झूठ बोलने की जिससे लॉस ऑफ लाइफ हो या लॉस ऑफ प्रॉपर्टी हो, झूठ के ऊपर।
टू बिगिन विद हाँ।
अगर फ ट्रुथ हो, अगर फर्ज़ करो उस बंदे ने वाक़ई चीख मार दी कि आग है और उसको लगा हो कि वाक़ई आग है, तो ये तो एक सेफ्टी वाला इश्यू है ना।
जी।
ये तो फ्रीडम ऑफ स्पीच का तो इश्यू ही नहीं है। कोई कोई पागल ही होगा जो कहेगा फ्रीडम ऑफ स्पीच है मेरी, तो मैं ऐसी बात करूँगा जिससे कोई भगदड़ मच जाए या कोई नुकसान जो जो कि झूठ हो। सो ये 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 एनालॉजी बड़ी खराब है क्योंकि ये स्पीच ही झूठी है।
बिल्कुल।
हाँ, अब बात आती है कि कार्टून पे, तो पहली बंदा बात करे कि काली माँ को कोई साबित कर सकता है कि वो रियल है?
जी।
नहीं है, फ़िक्शनल है। बहुत सारे हिंदू मानते हैं हाँ, वो फ़िक्शनल है, लेकिन हम फिर भी उसको अपनी माँ मानते हैं। अच्छा, तो जब एक चीज ही फिक्शनल है, उसके ऊपर सच और झूठ तो हो ही नहीं सकता। फिक्शन तो होती ही वो जिसके सच्चाई से ताल्लुक ना हो, तो उसके ऊपर कुछ भी हो सकता।
बिल्कुल।
सो, ये लॉजिकली कंसिस्टेंट ही नहीं है इनकी बात और you know that's why I don't understand कि मुझे हैरत तब होती है, इसलिए मैं इन लोगों को भक्त कहता हूँ। मुझे हैरत तब होती है जब ये इस्लाम के ऊपर ये कोई इस तरह की वो नहीं दे रहे होते, कंसेशन या रियायत नहीं दे रहे होते। इस्लाम के ऊपर इन्होंने तोपें चढ़ाई होती हैं। तो भाई लॉजिकली लॉजिकली कंसिस्टेंट हो ना तुम।
ये वो बायस है ना, वो वो जी, बिल्कुल, बिल्कुल, ऐसा ही है। अच्छा फिर एक और इस, इसके बाद था मेरा वो मैंने आपकी देखी थी वो डिबेट मुफ्ती साहब के साथ तो 19th वाली जो थी।
चलो। हाँ।
अ, अच्छा उसमें ना मुझे मैं मैं I give you my honest opinion वो इतनी मुझे इंटरेस्ट मतलब मैंने आपकी मुफ्ती अबू लैथ के साथ बात देखी थी, वो बहुत मजा आया था देखने का। लेकिन इसमें मैंने जो देखा ना कि अ, मुफ्ती साहब को बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग उनको समझ ही नहीं लग, ऑल्दो ही थॉट कि ही अंडरस्टैंड्स एवोल्यूशन, लेकिन उनको नहीं पता था। वो the kind of arguments he was giving about evolution के जी उसमें नहीं, वो स्टार्ट नहीं ऐसे हो सकता, ये वो, मतलब ही न्यू it, लेकिन he only knew it partially. तो वो जो पार्शियल अंडरस्टैंडिंग होती है ना, that's I think that's more dangerous. वो उल्टा दूसरी तरफ का साइड को रीइंफोर्स करती है। तो वो I think उनका उनके आर्गुमेंट्स बिल्कुल भी इतने इंटरेस्टिंग अपने के साथ मजा आया था।
नहीं तो आप नहीं, एक नहीं, नहीं तो आपको आपको हैरत क्यों है इस बात पे? मैंने भी शुरू में जो बताया, मैंने यही बताया कि जितने बड़े-बड़े ये लोग हैं, इन, मैं उसको छोड़े, अब यासिर कादी इतना बड़ा बंदा, वो, अ, अ, येल का पढ़ा लिखा, उसको भी एवोल्यूशन की पूरी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। सो you know ये लोग, इनकी सुई वहां पे, क्योंकि एक ब्रेन की कंडीशनिंग है, इनकी सुई फंसी हुई है। वॉच मेकर एनालॉजी जो मैं उनको छेड़ा था, मैंने कहा वॉच मेकर एनालॉजी थी कि ये है तो वो कैसे बन गया, और वो मेरे जहन में नहीं रहा उनको, फिर मैं उस पर भी फंसाता, लेकिन वो you know बड़ा वेरी चाइल्डिश आर्गुमेंट, अच्छा हर चीज को बनाने वाला था फिर खुदा को किसने बनाया, you know it didn't go there, क्योंकि उनको मैंने एवोल्यूशन पे पकड़ लिया था, क्योंकि मुझे पता चल गया था कि इनके एवोल्यूशन की इनको बिल्कुल समझ नहीं। आप जब उनका शुरू का पार्ट देखें, जब वो जिस तरह वो एवोल्यूशन के बारे में बात कर रहे थे, और फिर एंड का पार्ट देखें, एंड में आके उनकी सुई वहां पे रुकी कि एवोल्यूशन होती है तो अल्लाह करता है, एनवायरनमेंट नहीं करता।
हम्म।
<laughs> तो सारी बात एनवायरनमेंट सोच से नहीं करता, इसीलिए this is why it's a random mutation. So you know
ये तो अब वो ये ये उस तरह की बात है ना कि ये ये टू प्लस टू को भी पीछे आपको मैं बताऊं कि अ, ये बाकायदा ये जब ये जो दौर कहते हैं ना जी मुसलमानों का बड़ा अरूज का दौर था, उसमें बाकायदा इस बात पे इमाम गजाली की और अ, जो दूसरे तो मुतज़िला उनकी लड़ाई इस बात पे हो गई कि उनका पॉइंट ये था, मुतज़िला ये कहते थे कि जिस तरह आग लगती है ना तो ये अल्लाह ने मैकेनिज्म बना दिया है, आग लगनी ही लगनी है। लेकिन वो दूसरी साइड का आर्गुमेंट ये था कि नहीं, ऐसा नहीं है, अल्लाह की हर हर आग लगने पर every time I light fire उस हर आग लगने पे अल्लाह की वो शामिल है मर्ज़ी, एक्टिव मर्ज़ी। एक तो होता है ना कि अल्लाह बस अ, अल्लाह ने छोड़ा हुआ है, तो वो तो मेरे यानी कि तो वो फिर भी लॉजिकल बात कर रहे थे मुतज़िला वाले कि अल्लाह ने एक निज़ाम लेट्स से कि हम मान लें कि अल्लाह है, तो एक निज़ाम उसने बना दिया कि जी लकड़ी को आग लगती है, तो वो लगेगी हर दफ़ा। तो वो ये नहीं कह वो उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं होता, हर दफ़ा अल्लाह की इजाज़त की ज़रूरत है। तो ये बड़ा बिल्कुल ही ना उसको ले जाते हैं
इसीलिए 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 जब ज़ियाउल हक का प्लेन क्रैश हुआ तो तब ये कहते हैं कि कुरान उसमें बच गया। कुरान को अभी जला के देख लो बचता कि नहीं बचता।
वो उसने किया है ना, वो क्या नाम है उसका, वो डेविड वुड ने क्या कुछ कर दिया।
हाँ, हाँ, बड़े लोग ये करते हैं ना ये काम, वो इसीलिए करते हैं ना क्योंकि बोंगियाँ मारते हैं। लोगों को इन्होंने बेवकूफ बनाया होता है, वो हो जी कुरान निकला है और वो होता है वो जिल्द वाली जो बुक्स होती हैं अक्सर ऐसा होता है कि एक जगह हो जाती है जहां पे फायर नहीं पहुंच पाती, कुछ कंपार्टमेंट्स बन जाते हैं, किसी भी बिल्डिंग में, घरों में भी हो जाता है।
हाँ।
आपको हो सकता है मेरी बुक भी जो हार्ड कवर है, हार्ड कवर, सॉफ्ट कवर नहीं, हार्ड कवर, इवन सॉफ्ट कवर भी हो सकता है बच जाए, बड़ी बुक्स लाइब्रेरियां आग लगती है बच जाती हैं। सो
अब तो बहुत से पेपर कोटिंग भी ऐसी आती आ सकती है, पॉसिबल है कि ऐसी कोटिंग भी की जाए।
नहीं ना, ये but I am not even saying about that, लेकिन उसकी इवन पुरानी भी, पुराने वक्तों में बहुत सारी जो आग जब जाती होती है, लोग लोग बचे जाते हैं पूरे घर में से आग लगे वगैरह, आप किसी अलमारी में घुस जाएं, <laughs> so you know maybe fire doesn't reach there, तो ऐसे होत- लेकिन ये लोग ओ अल्लाह मियां, तो फिर उसका फिर एक्सपेरिमेंट फिर हम ये करेंगे ना, अगर हम आग कुरान को आग लगा के देखेंगे जलता है नहीं जलता, अल्लाह की मर्जी हुई फिर इसका मतलब अगर हर वक्त अल्लाह की मर्जी, अ- अगर हर वक्त अल्लाह की इजाजत चाहिए तो फिर अल्लाह ने इजाजत दी है कि हाँ जला दो इस कुरान को।
हुँ। हाँ।
ये लॉजिकली किसी भी तरह से, किसी भी तरह से नहीं, वहां पे ये फ्री विल घुसा देंगे कि नहीं तुम्हारे पास फ्री विल है यार, आग तुम जलाओ या ना जलाओ, जलाओगे तो फिर बाद में हम पकड़ेंगे।
वही बात है ना इंडी इन इनकी चीज़ें
हम्म, बाद में किसने पकड़ा, किसने क्या जंगल में मोर नाचा, किसने ज- जाना।
हाँ।
सो you know ये सर्कुलर आर्गुमेंट है। अनफॉर्चुनेटली मुफ्ती साहब के साथ भी यही हुआ एंड में, एंड I have to, मुझे उनको कहना पड़ा कि ये आप वही गोल मटोल बात कर रहे हैं, you know English में सर्कुलर, उर्दू में गोल मटोल। So that is unfortunately the nature of it.
<laughs> uh uh आप एक वीडियो आप एक वीडियो में ना ये सर्कुलर आर्गुमेंट को यानी कि प्रॉपर बाय डेफिनिशन लोगों के लिए एक्सप्लेन भी करें कि एक्चुअली सर्कुलर आर्गुमेंट की सबसे बेहतरीन मिसाल जो मुझे लगती है ना इस्लाम के कॉन्टेक्स्ट में, वो है कि औरतों की गवाही आधी क्यों है?
I will Hmm.
क्योंकि उनकी अक्ल कम है और उनकी वो अक्ल कम क्यों है? क्योंकि उनकी गवाही आधी है। ये आई थिंक ये परफेक्ट परफेक्ट सर्कल है ये।
<laughs> Yes, exactly. हाँ हाँ, ये हाँ, ये उसी तरह की एग्जांपल है और ये उसी तरह की है, मैंने बुक में जो लिखा कि अल्लाह मियां ने इंसान को फ्री विल दी है।
हुँ।
अम, उसमें ठहरे जरा, उसमें मैंने क्या उसको गो, गोल मारा, चल I think it will come to my mind. ये फ्री विल के ऊपर भी ऐसे ही है इनका आर्गुमेंट कि अल्लाह ने फ्री विल दी है। खैर मैं उसको खोल ही लेता हूँ, उसके मैंने, मैं आपको दिखाता हूँ, उसमें मैंने अ, वो चार्ट के साथ उसकी ज़्यादा समझने में आसानी आएगी।
हुँ।
ये सर्कुलर आर्गुमेंट जो है, ये बड़ा ज़बरदस्त है।
हाँ।
ये ये मैंने इसकी डायग्राम भी बनाई है, मिल गया मुझे ये। तो ये देखें, ये है सर्कुलर आर्गुमेंट की, और आपने जो एग्जांपल दी वो भी बड़ी ज़बरदस्त एग्जांपल है। तो ये देखें, ये है अल्लाह मियाँ ने आपको देखें फ्री विल दी है 4153 कुरान 4153 के मुताबिक।
हाँ।
लेकिन कुरान 27 के मुताबिक अल्लाह मियाँ ने आपके फ्री विल रोक दिए, क्योंकि अल्लाह मियाँ आपके कानों पे, दिलों पे मोहर लगा देता है। तो फिर फिर ये कहते but if you believe you can lift, लेकिन अगर आप यकीन रखो जो दिलों में मोहर लगी हुई है इसको आप हटा सकते हो।
हाँ। हेलो? हुँ।
तो फिर आप कहते हो कि अगर मैं बिलीव ही कैसे करूं, how can I believe if I can't lift this block, अगर मैं अपना ब्लॉक नहीं हटा सकता तो फिर मैं बिलीव कैसे करूंगा? तो फिर कहेगा अल्लाह ने तुम्हें फ्री विल दी है, क्योंकि तुम फ्री विल दी है, इस फ्री विल को यूज करके तुम अपना ब्लॉक लिफ्ट कर सकते हो। So you know that that's a weird kind, ये चक्कर चलता रहता है।
hmm.
आप इससे मुसलमानों से ये जो फ्री विल का जो आर्गुमेंट है ना, इस पे आप इनसे ये पूछें तो ये इनका जवाब ही यही होता है, एक जगह पे फ्री विल दी हुई है, एक जगह पे फ्री विल नहीं दी हुई। तो आप पूछते हो कि अच्छा अगर आप अगर फ्री विल को इस्तेमाल करोगे तो आप ये ब्लॉक को हटा सकते हो, लेकिन अगर मैं नहीं हटा सका क्योंकि ये वाली प्रॉब्लम है कि अल्लाह ने ब्लॉक लगाया हुआ है, तो अगर मैं उसको नहीं उठा सकता तो नहीं, आप फिर फ्री विल आपको अल्लाह ने दी हुई है।
तो ब्लॉक ही था, हाँ।
So you know that is a weird kind. और आपकी वाली जो सिंपल, वो थोड़ी सा सिंपलर है कि अल्लाह मियां ने आधी अकल दी है औरत को, आधी अकल औरत को क्यों दी है? क्योंकि क्या क्या थी, क्या दोबारा बोले?
नहीं, वो वो ये था कि गवाही औरतों की आधी है, क्यों आधी है?
हाँ।
क्योंकि उनकी अक्ल कम है।
हाँ।
और दूसरी दूसरी से एक इंस्टेंस पे पूछा कि अच्छा जी अक्ल कम क्यों है? तो वो जी क्योंकि उनकी गवाही आधी है।
क्योंकि <laughs> ये yes exactly so that yes ये है सर्कुलर आर्गुमेंट, और इसको इसी के गिर्द घूमते रहते हैं।
हाँ। अच्छा ये सही बुखारी की है 6366 वो बुक ऑफ इन इन इन्वोकेशंस है। इसमें बेसिकली आर्गुमेंट मैं पहले आपको बता देता हूँ, आप उतनी देर देख लें। अ, वो आर्गुमेंट ये है 6366 सही बुखारी की।
6366
ये बेसिकली हज़रत आयशा से नरेटेड हदीस है।
अच्छा।
इसमें मेरा आर्गुमेंट ये है कि ये जो लोग कहते हैं ना कि पहले से पता था सारा कुछ, यहाँ आप एक दफ़ा पढ़ दें तो फिर क्लियर हो जाएगा।
दो two old ladies from among the Jewish ladies entered upon me and said, दो बूढ़ी यहूदी औरतें आई, उन्होंने कहा the dead are punished in the grave. उन्होंने कहा कि जो मुर्दा है उनको कब्र में अजाब मिलता है। But I thought they were telling a lie and did not believe them in the तो लेकिन हजरत आयशा कह रही मैं समझी कि शायद वो झूठ बोल रही है, मैंने उनका यकीन नहीं किया। When they went away and the prophet entered upon me, um, जब वो गए, औरतें चली गई जब और हजरत मोहम्मद आए हजरत आयशा के पास, तो I said O Allah's messenger, दो, तो मैंने हजरत मोहम्मद से पूछा, अरे गूगल तो उस वक्त हजरत मोहम्मद थे, <laughs> तो उनसे पूछा कि दो बूढ़ी औरतें आई वगैरह वगैरह, एंड उनको पूरी कहानी सुनाई। तो अल्लाह में तो हजरत मोहम्मद ने फरमाया कि उन्होंने सच कहा है, जो मुर्दा है उनको वाकई ही पनिशमेंट मिलती है कब्र में। To the extent that all animals hear इतनी उनको उनकी चीखो चबाड़ होती है कि सारे जानवर जो होते हैं ना इर्द गिर्द उनको भी आवाज सुनाई दे रही होती है। कितनी मजे की बात, जानवरों को सुनाई दे दी, हमें नहीं देगी सुनाई। बस बस भाई गोल मटोल बात। Since then I always saw him seeking refuge with Allah from the punishment. उसके बाद से मैंने हमेशा अल्लाह हजरत मोहम्मद को कब्र के अजाब से बचने की दुआ मांगते हुए देखा। तो
ये देखें, ये जो ये जो लास्ट सेंटेंस है ना, ये है पंच लाइन। क्यों? क्योंकि आप ये देखें कि हज़रत आयशा ने पहले उनको बिलीव नहीं किया, इसका मतलब है कि कभी इस बारे में कोई डिस्कशन नहीं हुई, कोई उनको पता ही नहीं था। हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन है और उनको तो शादी जल्दी इसीलिए कराई गई थी ताकि वो उनके पास बहुत नॉलेज, उनकी मेमोरी ये बड़ी स्ट्रांग हो। उन्होंने she actually thought the women the Jewish women were lying. उन्होंने फिर जब हज़रत मोहम्मद से पूछा, उन्होंने फिर उस बात को अपना लिया और she said after that I never saw him not pray for वो जो सैल्वेशन या वो कब्र के अज़ाब से जो है वो हमेशा मैंने उनको देखा आफ्टर that. ये इसमें की तो मेरा इसमें पॉइंट ये है कि ये भी it's also one of those things जो जब पता चली तो उसको भी अडॉप्ट कर लिया। क्यों? क्योंकि ये यहूदियों की तरफ से आ रही थी तो वो और कुरान भी मैं आपको बताऊं कुरान भी खामोश है कब्र के अज़ाब के बारे में। कुरान ए, हे, वो हेयर आफ्टर और यानी कि उसके बारे में बात करता है, रोज़े क़यामत के बाद की और महशर की और ये वो सारी।
हम्म।
कब्र की अज़ाब का कोई ज़िक्र नहीं है कुरान में। तो अगर कोई कोई मोमिन बैठे हुए हैं तो वो ज़रूर, लेकिन यह है कि I am sure और मैंने ये काफ़ी इस पे खुद भी देखा और चेक भी किया है, ऐसा वाकई नहीं है।
लेकिन लेकिन मुझे तो देखें, मुझे तो इस पे हैरत होती है ना कि हर जगह पे गोल मटोल बात होती है कि मैं क्यों नहीं सुन सकता। नहीं नहीं, पहले कवर अपनी बेसिस कवर की होती है। नहीं नहीं, सारे जानवर सुन सकते हैं, तुम नहीं सुन सकते।
वो एक बड़ी इस इस पे भी एक बड़ी मज़े की हदीस है ना कि हज़रत मोहम्मद कहते हैं कि अ, इन कब्रों पे अज़ाब हो रहा था तो पहले मैंने सोचा कि मैं तुम्हें सुनवा दूँ।
<laughs>
ये इंजीनियर ने भी बताया हुआ है। तो फिर मैंने इरादा तर्क कर दिया कि कहीं तुम अपने मुर्दे दफनाना ना छोड़ दो। यानी कि खुद ही सोच भी आई कि मैं सुनवा दूं ताकि लोग भाई सुनवा दें ताकि लोग जरा वाकई सीधे हो जाएं।
हाँ।
एक दफा सुनवा दें उसका
हाँ। अच्छा लोग नहीं, उन्होंने कहा यानी लोग मुर्दे दफनाना ना छोड़ दें ले।
हाँ, तो इस इसका मतलब अगर मुर्दे दफनाना छोड़ देंगे तो कब्र का अज़ाब नहीं होगा फिर?
तो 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 फिर बताना नहीं, तो फिर बताया क्यों है? नहीं तो फिर बताया क्यों है कि हाँ ये भी बात है, दफनाना ना छोड़े तो फिर हाँ अजाब नहीं होगा।
हाँ।
वो तो हिंदू फिर सही कहता है ना भाई मुझे जला दो फिर कब्र का अजाब नहीं मिलेगा, नहीं तो तब भी हम पकड़ लेंगे।
हाँ।
अच्छा पकड़ लेंगे तब। ये ऐसे गोल मटोल बातें करते हैं हमेशा, इनको ऐसे शर्म नहीं आती है किस किस्म की बोंगियां लोगों। I mean इस तरह की बोंगियां किसी मामले पे लोग नहीं मारेंगे, मजहब के मामले पे मारेंगे कि ये हाँ जी कब्र का <laughs> बिच्छू, अच्छा बंदा मुर्दा है तो बिच्छू काटने पे क्या होगा?
हुँ।
वो बिच्छू काटेगा सांप, डराया हुआ अपनी तरह से पूरा है।
हाँ, असल असल में ना बेसिकली पता क्या है, मुझे अब ये समझ आई है कि ना ये इस्लाम के अंदर बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है of of physical existence versus spiritual existence. इस मामले पे मैंने देखा क्रिश्चियनिटी इज़ मच बेटर इस मामले सिर्फ़ इस मामले में।
नहीं, लेकिन वो नहीं, वो भी इस इसमें वो भी गलत है।
वेल
मैं कहता हूँ इन रिलिजियस लोगों की प्रॉब्लम ये है, इनकी कंफ्यूजन है कि फिजिकल एग्जिस्टेंस और नॉन एग्जिस्टेंस ये तसव्वुर ही नहीं कर सकते कि नॉन एग्जिस्टेंस क्या चीज़ है।
जी। नहीं, नहीं। हाँ।
यानी मरने के बाद किधर जाते हैं?
हाँ।
नहीं किधर किधर नहीं कुछ कहीं कहीं तो बंदा निकल के जाता है। वो हिंदू भी यही कहते हैं आपका आत्मा परमात्मा कहीं तो कुछ होता है।
हाँ।
बट एक second, but they don't understand कि आपके पैदा होने से पहले क्या था आपका?
नहीं, लेकिन हम एट लीस्ट मैं
नहीं वो हमें या जो अगर हिंदू हो वो कोई परमात्मा वो उस पे ये जन्मों पे यकीन करना वो कहेंगे नहीं हमें वो याद नहीं है। वो फिर तभी वो करण अर्जुन मूवी के चंदा कब दूर किरण से उसको याद आ जाती है। आज से 100 साल पहले मैं इधर घूम रहा था। कोइंसिडेंस ऐसा कि मेरा भाई भी वही था। <laughs> Okay, okay they might say कि चलो बॉलीवुड ने थोड़ा एक्सैजरेट कर दिया but you know the logic is behind वो सही वही लॉजिक है कि कुछ और जन्म था, मकड़ी थी, मक्खी थी, पता नहीं क्या था, कोई अच्छा काम किया।
हाँ।
मैं कहता हूँ मक्खी ने क्या अच्छा काम किया होगा कि उसको रिवॉर्ड बना दिया आपने कि वो इंसान बन जाए। बट you know और जो मुसलमान हैं वो वो उनके पास भी कोई कि नहीं वो क्रिएशन अल्लाह ने उसको करने की, लेकिन अब मरने के बाद एक दफा क्रिएशन होगी, इनको मौत से इतना डर लगता है कि बस क्रिएशन हो गई तो फिर हम नहीं कर सकते। सो you know दैट्स चलें, थैंक यू वेरी मच.
हाँ। एक एक छोटा-सा पॉइंट है और अगर क्विकली कर सकते हैं तो।
जी।
ये मेरा ओरिजिनल आर्गुमेंट नहीं है, मैं इसीलिए डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि ये मैंने ए, वो
सर हमारे सारों के बॉर्ड बोरोड आर्गुमेंट्स ही हैं। It doesn't मैटर जो भी है।
हाँ। अच्छा, वो आर्गुमेंट है सूरह काफ़िरून के बारे में। ये सूरह काफ़िरून ये मक्की सूरत है, ये one of the earlier सूरास है मक्कन दौर की। अच्छा, उसमें क्या है बेसिकली उसमें पॉइंट ये है, ये क्रिश्चियन प्रिंस का आर्गुमेंट है बेसिकली वैसे। वो बंदा तो अजीब-सा ही है लेकिन कुछ उसकी बातें मुझे समझ आती हैं।
हुँ।
अच्छा अब अगर अगर हम if we go along the premise of ये जुडेओ क्रिश्चियन प्रॉफिटहुड के बारे में सारा हम उसको let's say for a moment for the sake of argument हम उसको मान लें, ठीक है?
जो
अब उसमें जो प्रॉफिट है और वैसे भी जनरल डिक्शनरी या जनरल लैंग्वेज में भी प्रॉफिट का मतलब है कोई शख्स जो किसी चीज़ की प्रोफेसी करे और that prophecy has to be correct क्योंकि ये एक उनका मेयार भी था कि जिस प्रॉफिट की अगर प्रोफेसी ही गलत साबित हो जाए तो वो तो फॉल्स प्रॉफिट हो गया। इसी तरह ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को भी बोलते हैं कि उसने कितनी प्रेडिक्शंस की वो सारी फॉल्स थी। ठीक हो गया। अच्छा
मतलब मोहम्मद की बड़ी फिर प्रेडिक्शन है गलत है। हाँ, चलें।
हाँ, लेकिन वो कुरान में इस तरह प्रेडिक्शन ज़्यादा है नहीं ना, तो वो थोड़ा-सा इसलिए वो हदीस में आ जाता है।
हाँ, यस।
अब ये सूरह काफ़िरून जो है ना, ये तो अब ज़ाहिर है कुरान का हिस्सा है, ठीक है? और ये चा चहार कुल जो लोगों ने घरों में भी लगाए होते हैं, उसका भी हिस्सा है। अच्छा, अगर आप
पहले पहले मैं ये बता दूँ लोगों को सूरह काफिरून बड़ी छोटी-सी आयत है, उसमें ये है कि तुम अपने हमारे मज़हब को नहीं मानोगे, हम तुम्हारे मज़हब को नहीं मानेंगे, तो you know तुम्हारे लिए तुम्हारा मज़हब, हमारे लिए हमारा मज़हब, राइट?
नहीं उसमें हाँ जी, य यही वाली लेकिन मैं इसमें एक पॉइंट ऐड कर दूँ कि ताकि लोग पॉइंट समझ जाएँ। वो पॉइंट ये है कि उस सूरत में प्रेज़ेंट और फ्यूचर टेंस की बात हो रही है। मैं वो नहीं मानता जो तुम मानते हो, तुम वो नहीं मानते जो मैं मानता हूँ। फिर उसके बाद होता है कि और तुम नहीं मानोगे जो मैं मानता हूँ और मैं नहीं मानूँगा जो तुम हाँ, अब इसमें अगर तो खाली प्रेज़ेंट की बात होती फिर ये चीज़ इश्यू ना बनती, फिर ये प्रोफेसी नहीं बनती, ठीक है?
हुँ। जो तुम मान
लेकिन जब ये फ्यूचर की बात हो गई और ये बात हो रही है अहले मक्का से शुरू के दौर में, तो ये वो सारे तो फिर मुसलमान हो गए।
हुँ।
तो ये तो धड़ाम से गिर गया सारा कुछ कि तुम वो नहीं मा कितने-कितने बड़े अबू सुफ़ियान की हम उस दिन बात कर रहे थे। अबू सुफ़ियान ने कितनी जंगें लड़ी मुसलमानों के खिलाफ। तो क्या ये उस ग्रुप में शामिल नहीं था जो कुफ़ार थे, जो तंग कर रहे थे मक्का मक्कन दौर में, ठीक है?
हुँ।
तो हाँ, उसने मान लिया ओ ब उसने माना नहीं सिर्फ़ उसका बेटा जो है वो ए, वो भी लगा कातिब वही भी लगा, फिर वो अमीर मुआविया बना शाम का वो पूरा उसने हज़रत अली के खिलाफ जंगें भी लड़ी, वो पूरा उनका एक उमय्यद उमद उमय्यद डायनेस्टी जो है वो अबू सुफ़ियान की औलाद है बेसिकली।
हाँ, उसने तो मान लिया इस्लाम। हाँ। हाँ। हाँ, उसने उसने धड़ल्ला मचाया। हाँ। एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली हाँ, सही कह रहे हैं आप। हाँ, और ये हाँ, बड़ी मज़े की बात और उसकी वजह से कई लोग कहते हैं ये सारा जो इस्लाम में जो फ़ितना आया वहाँ से आया वग़ैरह-वग़ैरह और रसूलुल्लाह ने खुद उसको अबू सुफ़ियान को बड़ा एक्सेप्ट किया जब उसने इस्लाम कबूल किया। तो अ, रसूल अल्लाह को पता होना चाहिए था ये खच बच रहा है। ख़ैर हदीसें हैं कुछ इस तरह की।
अबू सुफ़ियान के घर को अबू सुफ़ियान के घर को फ़तेह मक्का के ऊपर प्लेस ऑफ पीस क का खिताब दिया गया कि ये अमन की जगह है।
हुँ।
इसको डिक्लेयर किया गया जब फ मक्का फ़तह हो गया ना, तो अबू सुफ़ियान के घर को के जो अबू सुफ़ सुफ़ियान के घर चला जाए वो भी सेफ है, कोई इसको अपने घर वो ख़ैर पूरा हर चीज़ में ही डाल दिया, ये भी सेफ है, वो भी सेफ है, जो अपने घरों में है वो भी सेफ है, जो अबू सुफ़ियान यानी कि वो कहने का मकसद ये है कि वो उसको प्रॉपर रिगार्ड दिया गया था। तो ये तो सिर्फ़ एक मिसाल है ना, कई कई ऐ कई कई ऐसी मिसालें खालिद बिन वलीद हैं।
हाँ, जी, जी, ये वही गोल-मटोल बातें हैं। ये वही गोल हाँ, नहीं आपकी बात सही नहीं जितने लोग कई मिसालों की बात नहीं है 1 सेकंड आ गया पॉइंट आपका ठहर जाएँ। करते हैं बड़ा अच्छा आर्गुमेंट है, जितने लोग हैं वो सुन के ही मुसलमान होते हैं ना, जो जिन जिन्होंने कबूल किया इस्लाम उन्होंने ज़ाहिर बात है वो किसी और को मानते थे, फिर उन्होंने इस्लाम को कबूल लेकिन इस पे बड़ा चालाक है ये, इस पे ये कहेंगे नहीं, नहीं उस लोगों की बात हो रही थी जिन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, वही गोल-मटोल बात। <laughs> कि ये कहेंगे उन लोगों की स्पेसिफिकली बात हो रही थी जो इस्लाम कबूल नहीं कर रहे थे और आपकी बात ठीक है, उनमें से अबू सुफ़ियान भी था। लेकिन वो कहेंगे नहीं अबू सुफ़ियान का नहीं था, अबू सुफ़ियान का ज़िक्र नहीं था, वो लोग ज अबू जहल जैसे लोग थे, उनका ज़िक्र हो रहा था।
नहीं, नहीं, लेकिन लेकिन फ़तेह मक्का पर जितने लोग थे वो सारे फिर मुसलमान हो गए ना, उसके बाद फिर वो कोई भी उधर नॉन मुस्लिम नहीं बचा, पॉइंट ये भी तो है ना।
नहीं, वो कहेंगे जो हाँ, हाँ, ये भी है यस, यस मतलब भाई मुझे तो आ रही है आपके पॉइंट की समझ, मैं कहता हूँ ये मोमिनीन मोमिनीन ने छलांग मार दी है ना।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
<laughs> ये बड़ा अच्छा पॉइंट है, ये मैंने पहले भी सुना है, it's a very good point. चलें बहुत शुक्रिया आने का, थैंक यू, थैंक मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।
चलो, थैंक यू.